हेलो बच्चों, मैं लखन सैनी, Rajasthan सरकार और वेदांता के सीएसआर इनिशिएटिव ई कक्षा में आप सबका स्वागत करता हूं, जिसके टेक्निकल पार्टनर हैं मिशन ज्ञान। बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा 10 की गणित की पाठ्य पुस्तक का अध्याय पाँच, समांतर श्रेणियाँ। भाग तीन में हम चर्चा करेंगे प्रश्नावली 5.1 की प्रश्न संख्या तीन से चार तक। प्रश्न संख्या एक और दो की चर्चा हम पहले कर चुके हैं बच्चों, आज देखेंगे प्रश्न संख्या तीन व चार। देखिए प्रश्न संख्या तीन में हमसे क्या कहा गया है, निम्नलिखित में से प्रत्येक एपी के लिए प्रथम पद और सार्व अंतर लिखिए। प्रथम पद क्या होता है, जो एपी की शुरुआत में सबसे पहले लिखा जाता है। सार्वंतर क्या होता है, क्रमागत पदों का अंतर। क्रमागत पदों का अंतर अर्थात दूसरे में से पहला पद घटा लेते हैं, तीसरे में से दूसरा घटा लेते हैं, चौथे में से तीसरा, दसवें में से नौवां, पचासवें में उनचासवां पद घटाकर हम क्या करते हैं, सार्वंतर प्राप्त करते हैं। याद है ना, भाग एक में हमने चर्चा की थी सार्वंतर कैसे प्राप्त किया जाता है उसकी। तो देखिए इस प्रश्न का हल करते हैं, हल एक। तो यहाँ पर जो एपी दी गई है पहले आप उसे लिखिए ध्यान से। एपी हमारे पास है तीन, फिर एक, फिर माइनस एक, फिर माइनस तीन और इस तरीके से। बता दीजिए प्रथम पद, प्रथम पद ए, ए कितना है, ए है तीन। सार्व अंतर, सार्व अंतर, सार्व अंतर डी, डी कितना है, दूसरे पद में से पहला पद घटा लीजिए माइनस दो, या आप तीसरे में से दूसरा घटा सकते हैं, चौथे में से तीसरा घटा सकते हैं। इस तरीके से बताना है प्रथम पद और सार्वंतर। लिखना भी ऐसे ही है बच्चों आपको नोटबुक में। चलिए दूसरा भाग देखिए इसका। यहाँ हल दो में पहले लिखेंगे हम एपी जो दे रखी है उसे, एपी, एपी हमें दी गई है माइनस पाँच, माइनस एक, तीन, सात और इस तरीके से। फिर बता दीजिए प्रथम पद, प्रथम पद ए कितना है माइनस पाँच तथा सार्व अंतर, सार्व अंतर डी, डी कितना है बच्चों, दूसरे पद माइनस एक में से घटा लीजिए पहला पद माइनस पाँच, तो ये जाएगा माइनस एक प्लस पाँच अर्थात चार, अर्थात कितना बच्चों चार। प्रथम पद और सार्वंतर ज्ञात करना बहुत आसान है। अगला देखिए भाग तीन, यहाँ हल में हम लिखेंगे जो एपी दी गई है उसे।
एपी जो दी गई है वो है हमारे पास एक बटा तीन, पाँच बटे तीन, नौ बटे तीन, तेरह बटे तीन और इस तरीके से। प्रथम पद बताइए, प्रथम पद ए और सार्व अंतर डी, सार्व अंतर डी, दोनों ज्ञात कीजिए बच्चों और बताइए। प्रथम पद तो हो गया एक बटे तीन और सार्व अंतर हो गया पाँच बटे तीन माइनस एक बटे तीन अर्थात चार बटे तीन। कितना? चार बटे तीन। आगे देखिए बच्चों भाग चार, यहाँ पर जो दी गई एपी है वो क्या है? वो है हमारे पास जीरो पॉइंट छः, एक पॉइंट सात, दो पॉइंट आठ, तीन पॉइंट नौ और इस तरीके से। प्रथम पद क्या है? प्रथम पद ए बराबर है जीरो पॉइंट छः, सार्व अंतर, सार्व अंतर डी, डी बराबर है एक पॉइंट सात माइनस जीरो पॉइंट छः अर्थात एक पॉइंट एक। सार्व अंतर कितना है? एक पॉइंट एक। अगला देखिए प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित में से कौन कौन एपी है, पहले जांच करनी है एपी है या नहीं। उसके बाद में यदि कोई एपी है तो इसका सार्व अंतर बताना है और इसके तीन और पद लिखने हैं, जितने पद दिए गए हैं उसके आगे के तीन पद हमें और लिखने हैं बच्चों। भाग एक में जो संख्याओं की सूची दी गई है उसे लिखते हैं, ये एपी है या नहीं बच्चों इसकी जांच करनी है। तो देखिए दो, चार, आठ, सोलह और इस तरीके से एपी है या नहीं कैसे जांच करते हैं, हम निकालते हैं क्रमागत पदों का अंतर। यदि क्रमागत पदों का अंतर समान आता है तो हम कहते हैं एपी है, अदरवाइज हम कहते हैं कि एपी नहीं है। तो देखिए क्रमागत पदों का अंतर अर्थात दूसरे पद में से पहला पद घटा के देख लीजिए कितना आया, चार माइनस दो अर्थात दो। तीसरे पद में से दूसरा पद घटाइए, आठ में से चार घटाओगे चार आएगा। क्या क्रमागत पदों का अंतर समान है? यहाँ तो अंतर दो का है, यहाँ अंतर चार का आ गया, आगे अंतर आठ का है। क्रमागत पदों का अंतर समान नहीं है बच्चों, तो लिखेंगे क्योंकि, क्योंकि क्रमागत पदों का अंतर समान नहीं है, अतः दी गई संख्याओं की सूची एपी नहीं है, लिख देंगे अतः दी गई दी गई संख्याओं की सूची, संख्याओं की सूची एपी एपी नहीं है। हमें जांच करनी थी एपी है, कौन एपी है, और अगर एपी है तो इसका सार्वंत्र बताना था, और अगले तीन पत्तों की ये एपी नहीं है तो आगे के काम आपको नहीं करने। अगला देखिए प्रश्न संख्या चार का भाग दो, हल। इसमें हम क्या करेंगे, पहले जो सूची दी गई है उसे लिखेंगे दो, फिर पाँच बटे दो, फिर तीन, फिर सात बटे दो और इस तरीके से। यहाँ देखिए बच्चों A two minus A one, पाँच बटे दो में से जब आप दो को घटाओगे तो ये हो जाएगा पाँच माइनस चार बटे दो, लघुत्तम आ जाएगा दो, पाँच माइनस चार बटे दो कितना होता है एक बटे दो, कितना होता है बच्चों एक बटे दो। A three minus A two, A three कितना है तीन, तीसरा पद, ए थ्री का मतलब तीसरा पद, तीसरे में से दूसरा घटा के देखिए पाँच बटे दो, इसके बटे में एक लगाइए लघुत्तम आ जाएगा दो, ये हो जाएगा छः माइनस पाँच, कितना आ गया एक बटे दो, कितना आ गया बच्चों एक बटे दो। और, और देखिए ए फोर भी दिया गया है तो ए फोर में से ए थ्री भी निकाल के देखिए, सात बटे दो माइनस तीन करोगे तो ये भी कितना आ जाएगा एक बटे दो। क्योंकि क्रमागत पदों का अंतर क्या है बच्चों, सब में एक बटे दो है, अर्थात अंतर समान है। क्रमागत पदों का अंतर समान है तो लिखेंगे क्योंकि क्रमागत पदों का अंतर, अंतर समान है, अतः संख्याओं की दी गई सूची, संख्याओं की दी गई सूची, दी गई सूची एपी है। अब अगर ये एपी है तो हमें इसका सार्वंतर बताना था। सार्वंतर क्या होता है, जो समान अंतर होता है वही। तो हम लिखेंगे जिसके लिए, जिसके लिए सार्व अंतर सार्व अंतर डी बराबर कितना है? एक बटे दो। अब हमें इसके अगले तीन और पद ज्ञात करने थे तो हम लिखेंगे अब। चार पद तो हमें दिए गए हैं, एक, दो, तीन, चार। तो पांचवा, छठा, सातवां आपको बताना है। ए फाइव, ए सिक्स और ए सेवन। कैसे बताएँगे बच्चों? ए फाइव कैसे पता करेंगे? पांचवा पद कैसे पता करेंगे? चौथे में डी जोड़ देंगे। चौथा पद क्या है? सात बटे दो। सात बटे दो में एक बटे दो जोड़ोगे तो ये आ जाएगा आठ बटे दो, अर्थात अर्थात बच्चों चार। ए सिक्स कैसे निकालोगे? चार में एक बटे दो जोड़ दोगे। अगली अगली संख्या प्राप्त करने के लिए हम क्या करते हैं? समांतर श्रेणी में एक निश्चित संख्या डी जोड़ते चलते हैं। तो डी जोड़ते चलिए, चार में एक बटा दो जोड़ोगे तो यह जाएगा नौ बटे दो, और फिर नौ बटे दो में एक बटे दो जोड़ोगे तो ये आ जाएगा दस बटे दो, अर्थात पाँच। अर्थात कितना बच्चों? पाँच। ठीक है, तो इस तरीके से आगे के और तीन क्या चार पाँच छह जितने भी पूछे जाए हम बता सकते हैं। अगला भाग, इसमें देखिए हल में हम लिखेंगे जो सूची दी गई है उसे माइनस में एक पॉइंट दो, माइनस में तीन पॉइंट दो, माइनस में पाँच पॉइंट दो और फिर माइनस में सात पॉइंट दो इत्यादि। यहाँ पर भी अंतर चेक कीजिए। A two minus A one, A two कितना है? माइनस में तीन पॉइंट दो, माइनस ए वन कितना है? माइनस में एक पॉइंट दो। तो ये आ जाएगा बच्चों माइनस में तीन पॉइंट दो प्लस का एक पॉइंट दो। एक पॉइंट दो में से तीन पॉइंट दो जब हम घटाएँगे तो ये आ जाएगा माइनस का दो। कितना आ जाएगा? माइनस का दो। A three minus A two, A three कितना है? माइनस पाँच पॉइंट दो, माइनस ए टू कितना है? माइनस में तीन पॉइंट दो। ये हो जाएगा माइनस पाँच पॉइंट दो प्लस तीन पॉइंट दो, यानी कि यानी कि बच्चों माइनस का दो। ये भी कितना आ जाएगा? माइनस का दो। चिन्ह हमेशा बड़ी संख्या का आता है, दोनों में जो बड़ी होती है उसका चिन्ह आता है बच्चों। यहाँ पर हम निकालेंगे A four minus A three भी। चार पद दिए गए हैं ना, तो सबका अंतर निकालेंगे, जितने भी पद दे रखे हैं सबका, ठीक है। माइनस में सात पॉइंट दो माइनस माइनस में पाँच पॉइंट दो, तो ये हो जाएगा माइनस में सात पॉइंट दो प्लस में पाँच पॉइंट दो अर्थात माइनस का दो। यहाँ पर भी क्रमागत पदों का अंतर क्या आया बच्चों? सब में कितना है? माइनस दो है। एक निश्चित संख्या माइनस दो सब में जोड़ी गई है और अगली संख्या प्राप्त की गई है, तो हम लिखेंगे क्योंकि क्रमागत संख्याओं का संख्याओं का अंतर समान है, अतः अतः दी गई दी गई संख्याओं की सूची, संख्याओं की सूची एपी है। दी गई संख्याओं की सूची क्या है? एपी है। अब हमें इसका सार्वंतर बताना है और अगले तीन पद भी लिखने हैं। तो देखिए हम लिखेंगे जिसके लिए जिसके लिए एपी है, जिसके लिए सार्व अंतर सार्व अंतर डी कैसा है? ऋणात्मक दो, माइनस दो है। अब अगले पद देखिए, अब ए फाइव, ए सिक्स और ए सेवन देखिए। ए फाइव हम कैसे निकालते हैं? ए फोर में डी जोड़ देते हैं, ये ए फाइव में डी जोड़ देंगे, ए सिक्स में डी जोड़ देंगे, ऐसा ही तो है। पूर्व पद में निश्चित संख्या जोड़ के प्राप्त करते हैं। तो ए फोर कितना था? ए फोर था माइनस में माइनस में सात पॉइंट दो, माइनस में सात पॉइंट दो में हम जोड़ेंगे माइनस का दो, तो ये हो जाएगा माइनस में नौ पॉइंट दो। यहाँ हम माइनस में नौ पॉइंट दो में माइनस का दो जोड़ेंगे तो आ जाएगा माइनस में ग्यारह पॉइंट दो। माइनस के ग्यारह पॉइंट दो में माइनस का दो जोड़ोगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और माइनस में तेरह पॉइंट दो हमें प्राप्त होगा। इस प्रकार से अगले तीन और पद हम ज्ञात कर सकते हैं बच्चों। आगे देखिए, अगला भाग चार, इसमें जो संख्याओं की सूची है उसे लिख लेते हैं। माइनस दस, माइनस छः, माइनस दो, प्लस दो और इस तरीके से, ठीक है। क्रमागत पदों का अंतर देखेंगे। A two minus A one minus छः माइनस माइनस दस करोगे तो यह जाएगा माइनस छः प्लस दस अर्थात चार। A three minus A two minus two minus minus six हो जाएगा minus two plus six that is four, ये भी कितना आ जाएगा? चार ही आ जाएगा। A four minus A three, A four कितना है? Two minus A three minus two, ये हो जाएगा टू प्लस टू कितना? फोर। सभी में अंतर क्या आया? समान आया। क्या लिखेंगे? क्योंकि क्रमागत पदों का अंतर समान है इसलिए दी गई संख्याओं की सूची क्या है? एपी। तो लिख दीजिए, क्योंकि क्रमागत पदों का पदों का अंतर अंतर समान है, अतः संख्याओं की संख्याओं की दी गई दी गई सूची एपी एपी है, जिसका जिसका सार्व अंतर सार्व अंतर डी जो है बच्चों कितना है, डी है प्लस का फोर, धनात्मक सार्व अंतर है यहाँ पर चार। ठीक है, अब अगले तीन और पद बता दिए जाएंगे। देखिए अब अगले तीन पद A five, A six, A seven, तो चार जोड़ते चलिए, दो में चार जोड़ोगे छः, छः में चार जोड़ोगे दस, दस में चार जोड़ोगे चौदह। इस तरीके से अगले तीन पद भी बता दीजिए। भाग पाँच, इसमें जो संख्याओं की सूची दी गई है हल में पहले उसे लिख लीजिए। सूची है तीन, तीन प्लस अंडर रूट दो, तीन प्लस दो अंडर रूट दो, तीन प्लस तीन अंडर रूट दो और इत्यादि। ठीक है, यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, क्रमागत पदों का अंतर निकालेंगे। तो लिखेंगे यहाँ A two minus A one, तीन प्लस रूट दो माइनस ए वन कितना है थ्री, ए टू दूसरे पद में से पहला पद घटाइए, तीन माइनस तीन हो गया जीरो, ये बच गया रूट दो, कितना बच गया रूट दो। A three minus A two करके देखिए, A three minus A two, A three कितना है तीन प्लस दो रूट दो, इसमें से घटा लीजिए तीन प्लस एक रूट दो, रूट दो का मतलब क्या हो गया एक रूट दो, घटाएंगे तो तीन माइनस तीन जीरो, दो रूट दो में से एक रूट दो गया तो कितना बच गया रूट दो। A four minus A three भी कर लीजिए, तीन प्लस तीन रूट दो में से घटा दीजिए तीन प्लस दो रूट दो, ये कितना आ जाएगा रूट दो ही आ जाएगा। क्योंकि क्रमागत पदों का अंतर क्या है बच्चों, समान आया है, इसलिए लिखेंगे क्योंकि क्रमागत पदों का पदों का अंतर समान है, समान है, अतः संख्याओं की दी गई सूची, संख्याओं संख्याओं की दी गई दी गई सूची एपी है। संख्याओं की दी गई सूची क्या है बच्चों? एपी है। अब हमें इसका बताना है सार्वांतर और इसके अगले तीन पद। तो लिखेंगे अब अब सार्वांतर सार्व अंतर सार्व अंतर डी बराबर कितना कितना है सबका अंतर? सब क्रमागत पदों का अंतर है रूट दो। कितना है? रूट दो। तो सार्वांतर हो गया रूट दो। तथा अगले अगले तीन पद, अगले तीन पद क्या हो जाएँगे? देखिए, तीन तीन प्लस रूट दो, तीन प्लस दो रूट दो, तीन प्लस तीन रूट दो, तो अगले पद क्या हो जाएँगे? तीन प्लस चार रूट दो, तीन प्लस चार रूट दो, तीन प्लस पाँच रूट दो, और अगला, इसके अगला तीन प्लस छः रूट दो, उसके भी अगला तीन प्लस सात रूट दो, तीन प्लस आठ रूट दो, इस तरीके से चलेंगे पदों की संख्या। बढ़ते हैं आगे, भाग छः, इसमें जो संख्याएं दी गई है उस संख्याओं की जो सूची दी गई है उसे देखिए बच्चों, हल में लिख लेंगे संख्याओं की सूची को। तो 0.2, 0.22, 0.222, 0.2222 और ऐसे। ये जो संख्याओं की सूची है इस प्रकार की है। यहाँ यहाँ देखिए A two minus A one, zero point two two में से ज़ीरो पॉइंट टू जब हम माइनस करेंगे आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू। पॉइंट के नीचे पॉइंट रखकर माइनस कीजिएगा बच्चों। 0.22 में से 0.2 माइनस करने का मतलब है ये 2, ये 0, ये पॉइंट के नीचे पॉइंट और ये 0.02, ठीक है ना। डेसिमल वाले सब्ट्रैक्शन सबको आने चाहिए कक्षा 10 में। A three minus A two, zero point two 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 minus zero point two two, ये आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो टू। अब देखिए क्रमागत पदों के अंतर को देखिए, पहले तो आया था 0.02, फिर क्या आया 0.002, तो ये अंतर क्या है, समान नहीं है, क्योंकि क्रमागत पदों का अंतर, पदों का अंतर समान नहीं है, अतः संख्याओं की दी गई सूची, संख्याओं की दी गई सूची एपी नहीं है। तो जब ये एपी नहीं है तो अब हम इसका सार्वांतर नहीं बता सकते और अगले तीन पद तो हम बता सकते हैं बच्चों की क्या होंगे, लेकिन एपी नहीं है इसलिए हमें बताने भी नहीं है। 0.022 आया था तो 0.02222 के बाद में 0.5 टाइम 2222 आएगा बच्चों, है ना। अनुमान तो लगा सकते हैं, अनुक्रम तो ये है, ठीक है, लेकिन ये श्रेणी नहीं है क्योंकि कोई इसका मैथमेटिकल सूत्र आपको नहीं मिलेगा, कोई गणितीय सूत्र नहीं मिलेगा एनवे पद के लिए। आगे देखिए भाग सात, यहाँ पर यहाँ पर अगर हम देखें हल में लिख लेंगे जो संख्याओं की सूची है उसे ज़ीरो माइनस चार माइनस आठ माइनस बारह और इस तरीके से। यहाँ क्रमागत पदों का अंतर देखिए A two minus A one कीजिए, ए टू है माइनस चार, इसमें से ज़ीरो घटा लीजिए, आ जाएगा माइनस चार। A three minus A two कीजिए, माइनस आठ में से घटाइए माइनस का चार, कितना हो जाएगा देखिए माइनस आठ अपनी जगह, माइनस माइनस प्लस का चार, माइनस का आठ प्लस का चार, विपरीत चिन्ह हमेशा घटते हैं, घटा लीजिए चार आ जाएगा। साइन किसका लगाएंगे, बड़ी संख्या का, बड़ी संख्या है आठ, आठ का साइन माइनस चार, ठीक है। A A four minus A three कीजिए, ए फोर है माइनस बारह, इसमें से घटा लीजिए माइनस आठ, ये हो जाएगा माइनस बारह प्लस का आठ अर्थात माइनस का चार। क्योंकि क्रमागत पदों का अंतर समान आया है इसलिए लिखेंगे क्योंकि क्रमागत पदों का पदों का अंतर अंतर समान है समान है, अतः अतः संख्याओं की दी गई सूची, संख्याओं की दी गई दी गई सूची एपी एपी है। अब हमें बताना है इसका सार्वांतर और अगले अगले तीन पद। तो देखिए अब हमें बताना है सार्व अंतर, सार्व अंतर सबका अंतर कितना है, डी का मान क्या है बच्चों माइनस चार, सबका अंतर कितना है माइनस चार, तथा अगले तीन पद, तथा अगले तीन पद, अगले तीन पद। देखिए, ज़ीरो माइनस चार, माइनस आठ, माइनस बारह, चार घटाते चलिए। माइनस बारह, माइनस चार कितना हो जाएगा? माइनस सोलह माइनस सोलह, माइनस चार, माइनस बीस माइनस बीस, माइनस चार, माइनस चौबीस। ठीक है, इसके आगे माइनस अट्ठाईस, माइनस बत्तीस, इस तरीके से आगे वाले पद भी हम बता सकते हैं। तीन बताने थे, तीन बता दिए बच्चों। फिर देखिए अगला भाग, भाग आठ। यहाँ पर आप सूची को देखेंगे, देखते ही पता चल रहा है सबका अंतर, सार्व अंतर एपी तो है ही है, और सार्व अंतर कितना है, सार्व अंतर डी का मान यहाँ है ज़ीरो। लिख देंगे संख्याओं की दी गई सूची क्या है, एपी। लिखने का तरीका वही, पहले हल में आप सूची लिखेंगे, फिर फिर A two minus A one, A three minus A two, A four minus A three करेंगे और लिखेंगे क्योंकि क्रमागत पदों का अंतर समान है, सबका अंतर ज़ीरो आएगा, इसलिए दी गई सूची क्या है, एपी। फिर अब सार्वंतर डी क्या है, ज़ीरो, और अगले तीन पद, अगले तीन पद क्या होंगे बच्चों, अगले तीन पद भी यही चलेंगे, माइनस एक बटा दो, माइनस एक बटा दो, माइनस एक बटा दो। ठीक है, तो आप अपने उत्तर की जांच कर लीजिएगा। लिखने का तरीका नोटबुक में वही होगा जो अब तक हमने किया था भाग सात तक। ठीक है ना, अगला देखिए, यहां पर संख्याओं की जो सूची है उसमें देखिए A two minus A one, तो तीन माइनस एक हो गया दो, A three minus A two, A three नौ है माइनस ए टू तीन, कितना आ गया छः। क्योंकि क्रमागत पदों का अंतर समान नहीं है इसलिए ये एपी भी नहीं है बच्चों, एपी नहीं है। लिखने का तरीका पता है ना आपको। चलिए आगे दसवां भाग देखिए, यहां पर A two minus A one, two A में से एक ए गया तो ए बच गया, A three minus A two, three A minus two A, ये भी कितना आ जाएगा A, A four minus A three, four A minus three A, four A में से थ्री ए घटाओगे तो ए ही बचेगा। क्रमागत पदों का अंतर समान है इसलिए ये क्या है, एपी है। सार्वांतर डी का मान कितना है, डी का मान है ए। अगले तीन पद क्या होंगे, चार ए के बाद में पांच ए, छह ए और सात ए, ये अगले तीन पद हो जाएंगे। ठीक है ना। आगे देखिए भाग ग्यारह, यहां पर A two minus A one कीजिए, ए स्क्वायर माइनस ए आएगा, जिसमें से ए उभयनिष्ठ आ जाएगा तो A minus one.
A three minus A two कीजिए, A cube minus A square आएगा, ए स्क्वायर इसमें से उभयनिष्ठ आ जाएगा ए माइनस वन। ध्यान से देखिए क्या अंतर समान आया, अंतर समान नहीं आया। क्रमागत पदों का क्या कहेंगे, एपी है या नहीं, बोलिए है या नहीं, अपने आप से कहिए नहीं है एपी, क्योंकि दी गई संख्याओं की जो सूची है A A square A cube A की घात चार, इसमें क्रमागत पदों का अंतर समान नहीं है। आगे यहां पर ए वन आपको दिया गया है रूट दो, ध्यान से देखिएगा बच्चों, ए टू दूसरा पद दिया गया है चार गुणा दो, आठ को मैं क्या लिख सकता हूं, चार गुणा दो, चार का रूट हो जाएगा दो, एक रूट दो अंदर बच जाएगा, एक रूट दो अंदर बच जाएगा। ए थ्री कितना दिया गया है, नौ गुणा दो, अठारह को क्या लिख सकते हैं, नौ गुणा दो, तो ये हो जाएगा तीन रूट दो। और ए फोर कितना दिया गया है, ए फोर दिया गया है रूट बत्तीस का मतलब सोलह गुणा दो, सोलह का रूट चार और अंदर दो। तो ऐसे डायरेक्ट देखिएगा मत कि अंतर निकालने से पहले थोड़ा सा कैलकुलेशन कर लीजिएगा, अब आपको ध्यान पड़ जाएगा कि A two minus A one, दो रूट दो माइनस रूट दो कितना आ जाएगा, एक बार रूट दो। A three minus A two, तीन रूट दो, तीन रूट दो माइनस दो रूट दो, ये भी कितना आ जाएगा रूट दो। A four minus A three, A four है, ए फोर है चार रूट दो माइनस ए थ्री कितना है तीन रूट दो, ये भी कितना आ जाएगा रूट दो। तो ये बच्चों क्या है, दी गई जो सूची है संख्याओं की एपी है, जिसका सार्व अंतर कितना है, सार्व अंतर डी का मान है रूट दो। अगले अगले तीन पद क्या हो जाएंगे, देखिए चार रूट दो के बाद में पांच रूट दो, उसके बाद में छह रूट दो, उसके बाद में सात रूट दो, अर्थात ये आ जाएगा पच्चीस दूनी पचास अंदर, छह को अंदर लेके जाओगे छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, और सात को अंदर लेके जाओगे उनचास, उनचास दूनी कितना हो जाएगा अट्ठानवे। तो अगले तीन पद आप इस तरीके से लिखिए या इस तरीके से लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी रिप्रेजेंटेशन में आप लिख दीजिएगा एपी है, सार्वंतर है, डी बराबर है रूट दो। अगले तीन पद है रूट पचास, रूट बहत्तर, रूट अट्ठानवे, अर्थात पाँच रूट दो, छह रूट दो, सात रूट दो। ये लिखा हुआ है रूट दो, दो रूट दो, तीन रूट दो, चार रूट दो, आगे क्या आएगा पांच रूट दो, छह रूट दो, सात रूट दो। फिर अगला भाग तेरह, इसमें देखिए ध्यान से ए टू माइनस माइनस बच्चों ए वन हमारे पास है रूट छः minus root three, A three minus A two ये हमारे पास है रूट नौ माइनस रूट छः अर्थात तीन माइनस तीन माइनस रूट छः। तो ये और ये क्या है बच्चों, बराबर नहीं है, ये दोनों अंतर क्या है, बराबर नहीं है, इसलिए जो संख्याओं की दी गई सूची है वो एपी नहीं है, एपी नहीं है। अगला भाग, भाग चौदह, यहाँ पर जो संख्याओं की सूची दी गई है वो है एक का स्क्वायर अर्थात एक, तीन का स्क्वायर अर्थात नौ, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, सात का स्क्वायर कितना उनचास। अगर आप अंतर देखेंगे तो इनका अंतर है नौ में से एक गया आठ और पच्चीस में से नौ गया सोलह, अंतर बराबर नहीं आया, क्या बोलेंगे, दी गई सूची एपी नहीं है। बच्चों फिर से बोल रहा हूं, लिखने का तरीका आप वही रखेंगे जो मैंने भाग सात तक बताया था प्रश्न संख्या चार के, ठीक है, उसी तरीके से आप लिखेंगे, वही रिप्रेजेंटेशन बेस्ड है। यहाँ समय बचाने के लिए मैं आपको सिर्फ सीधे आंसर्स बता रहा हूँ, आप उस तरीके से लिखिएगा और अपने उत्तर की जांच कीजिएगा, ठीक है ना। देखिए अगला भाग, भाग पंद्रह, यहाँ पर जो संख्याओं की सूची है वो है एक का स्क्वायर एक, फिर फिर पाँच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस, सात का स्क्वायर कितना होता है बच्चों उनचास, और फिर दे रख गया है तिहत्तर। इन दोनों का अंतर कितना है चौबीस, इन दोनों का अंतर भी कितना है चौबीस। अगर आप देखें तिहत्तर, तिहत्तर और उनचास का अंतर भी कितना है चौबीस। सार्व अंतर कितना आ जाएगा, डी बराबर आ जाएगा चौबीस। दी गई संख्याओं की सूची एपी है। अगला पद, अगला पद क्या होगा तिहत्तर और चौबीस कितना हो जाएगा, ए फाइव बच्चों आ जाएगा सात नौ सत्तानवे। ए सिक्स कितना आ जाएगा चौबीस जोड़ दीजिए इसके अंदर, चौबीस जोड़ेंगे तो चार सात और चार ग्यारह हासिल एक नौ और एक दस और दो बारह, एक सौ इक्कीस हो जाएगा। और ए सेवन क्या हो जाएगा, इसमें चौबीस जोड़ेंगे तो पाँच चार एक, एक सौ पैंतालीस, सत्तानवे, एक सौ इक्कीस और एक सौ पैंतालीस। घात देख के डायरेक्ट मत बोल दीजिएगा कि एपी नहीं है, पहले चेक कीजिएगा, घात को हल कीजिएगा। एक का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, सात का स्क्वायर और तिहत्तर, सबका अंतर क्या है, क्रमागत पदों का अंतर चौबीस है, इसलिए एपी है, जिसका सार्व अंतर क्या है डी चौबीस, ठीक है। इस तरीके से हल कर लेंगे हम प्रश्न संख्या तीन और चार को बच्चों। उम्मीद करता हूं प्रश्नावली 5.1 में अब आपको कोई दिक्कत नहीं रहेगी। आप पुनः पूरी प्रश्नावली को एक साथ हल करेंगे, अभ्यास करेंगे बच्चों। खुश रहिए, मिलते हैं अगली कक्षा में, तब तक के लिए धन्यवाद।